स्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर हमारे चैनल राज ग्यान पर जीवन में है पैसों का संकर तो अपनाएं वास्तु शास्त्र में बताए गए ये उपाई जल्द मिलेगा लाब प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में धन का विशेश महत्वा होता है सामान्य से लेकर वैभवशाली जीवन जीने तक और अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए धन की आवश्यता होती है धन के अभाव में आर्तिक तंगी, दरिद्रता वान्य कई परेशानिया आपके जीवन को घेर लेती है वास्तु शास्त्र में बताया गया है कि घर में वास्तु दोश होने पर परिवार की तरक्की में रुकावटें आती हैं और धन भी नहीं टिकता आप वास्तु से जुली हुई छोटी-छोटी बाते ध्यान में रख कर जीवन में सुख समृध्धी और तरक्की प्राप्त कर सकते हैं तो चलिए जानते हैं वास्तु के आसान से उपाय जिसको करने से आपका घरधन धान्य से भरा रहेगा एक, वास्तु शास्त के अनुसार घर की पूर्व्या उत्तर दिशा में तुलसी का पौधा अवश्य लगाना चाहिए ये वास्तु दोश को दूर करने के साथ ही धन संबंधी रुकावट दूर करता है दो, वास्तु नियम के अनुसार यदि आप नौक्री या व्यापार में आर्थिक उन्नती चाहते हैं तो अपने घर में उत्तर पूर्व्यानी इशन को उनको साफ रखना चाहिए तीन, वास्तु शास्तु के अनुसार नल और तनकियों से अनावशिब बहता पानी अशुब माना जाता है जिन घरों में व्यर्थ पानी बहता है, वहाँ बरकत नहीं होती है इसके अलावा बेवजह धन खर्च होता है ध्यान रखें की व्यर्थ में पानी की बर्बादी न हो चार, अपने घर के दर्वाजे और खिर्कियों को हमेशा साफ रखें क्योंकि घर में आने वाला धनका इससे सीधा संबंध होता है अगे बढ़ने से पहले आप से रिक्वेस्ट करते हैं वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एवन दोस्तों को शेर जरूर कर दीजिए और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाए अब आगे बढ़ते हैं सूचना के विभिन माध्यमों, ज्योतिशियों, पंचान, प्रवचनों, धार्मिक मान्यताओं, धर्मुरतों से संकलित करके ये सूचना आप तक प्रेशित की गई है हमारा उद्देश्य सिर्फ सूचना पहुँचाना है राज ग्यान धन्यवाद